हलो एवरिवन कैसे आप सभी आई होप आप सभी ठीक होंगे वेलकम टो आवर यूट्यूब चैनल मैं पुजा धिलो आईजी उनिवर्स्टी के कुछ नोटिफिकेशन्स आए हैं कुछ डेट चीट आई हैं जिसके बारे में आज बात करने वाले हैं तो कुछ में एमकॉम रेगुलर रियपियर के जो डेट है वो चेंज हुई हैं तो में हिंदी फर्स सेमेस्टर का साहिते की समझ इसका जो पिपर पंदरा मार्च को होना था वो अब बाइस मार्च को होना है म.A. Political Science 3rd Semester का जो Contemporary Political Theory 1 का एक्जाम 14 मार्च को होना था वो अब इनिस मार्च को होगा म.Кॉम अनर्स 9th सेमेस्टर का जो डिजिटल मार्केटिंग जू एक्जाम था 15 मार्च को वो अब पत्चिस मार्च को होना है टाइम और जो क्या कहते हैं सेंटर है वो सेम रहने वाले हैं और यह आज का नोटिस है इसके बाद आपका जो दूसरा नोटिस आया है वो MA Honors English 5th Sam का एक्जाम जो English Novel है वो 8 March को था मतलब कल है जो वो अब 17 March को होने वाला है MA Honors English 3rd Sam वाला जो एक्जाम Maths 2nd का है Tactical Differential Equation यह आपका 8 March यानि कल था वो 8 March को ही होने वाला है तो इसमें डेट तो चेंज हुई क्या लिखाए तो यह आपकी डेट शीट चेंज हुई है बागी टाइम और सेंटर वही रहने वाला है आपका और उसके बाद यह एक न्यू डेट शीट आई है आपकी जो कि ओपन इलेक्टिव और फाउंडेशन इलेक्टिव सब्जेक्ट थर्ड सेमेस्टर के अंदर होता है यह पीजी के अंदर ठीक है तो यह है आपका 21 तारीक को आपका जिस भी बच्चे ने संस्क्रेट, MCA, योगा, इंवार्मेंटल साइंस, लोग, इंग्लिस, मैट्स, जोक्रफी, MBA, जोक्रफी, इन सभी के जो बच्चे हैं जिन्होंने ली हुई है इन में से कोई सा सब्जे मार्ज कोई है यह आपका foundation elective for all PG courses का है जो कि value education, value education ही होता है तो EVS का अगर हाँ आपको open elective में कोई help जीए बहुत ही अजीब और करीब थोड़ा paper आता है आप बहुत ही ज्यादा इसको EVS को है ना बहुत लाइटली ले ले लेते हैं जोकि बहुत ही बेकार हो जाता है आप आपका एक्जाम साड़े नो से साड़े बारा रहने वाला है डू लाइक शेयर और सब्सक्राइब है चैनल थैंक यू सो मच हैव ग्रेट डे टेक कियर